MTAR Technologies का शेयर तेरह परसेंट तक टूटा, कमजोर क्यू दो नतीजों से बिगड़ा सेंटिमेंट। एमटीआर टेक एक दिग्गज प्रिसीशन इंजीनियरिंग कंपनी है। यह क्लीन एनर्जी, न्यूक्लियर, स्पेस और डिफेंस जैसे सेक्टर्स के लिए मिशन क्रिटिकल प्रिसीशन कंपोनेंट्स बनाती है। सितंबर तिमाही में एबिटडा सालाना आधार पर तीन दशमलव चार प्रतिशत बढ़कर छत्तीस दशमलव एक करोड़ रुपए हो गया। वित्त वर्ष 2023 से 24 की जुलाई से सितंबर तिमाही में MTAR Technologies का मुनाफा सालाना आधार पर 17 प्रतिशत गिरकर 20 करोड़ रुपए रह गया। 9 नवंबर का दिन MTAR Technologies के लिए बेहद खराब साबित हुआ। शेयर में 13 प्रतिशत तक की गिरावट देखी गई। गिरावट के पीछे वजह सितंबर 2023 तिमाही एफ वाई चौबीस क्यू दो में कंपनी के कमजोर वित्तीय नतीजे हैं। 9 नवंबर को शेयर सुबह गिरावट के साथ बीएसई पर दो हज़ार तीन सौ पचास रुपये पर खुला। जल्द ही यह पिछले बंद भाव से तेरह प्रतिशत से ज्यादा की गिरावट के साथ दो हज़ार दो सौ अड़तालीस रुपये के लो पर आ गया। एनएसई पर शेयर दो हज़ार दो सौ अट्ठानवे रुपये पर खुला और जल्द ही दो हज़ार दो सौ पैंतीस रुपये के लो पर आ गया। वोडाफोन आइडिया के शेयर का बावन सप्ताह का उच्च स्तर बीएसई पर दो हज़ार नौ सौ बीस और एनएसई पर दो हज़ार नौ सौ बीस दशमलव तीन पाँच रुपये है। बावन सप्ताह का निचला स्तर बीएसई पर एक हज़ार चार सौ बहत्तर दशमलव चार पाँच और एनएसई पर एक हज़ार चार सौ तिहत्तर रुपये है। शेयर ने पिछले छह माह में पैंतीस प्रतिशत से ज्यादा और एक साल में करीब साठ प्रतिशत की बढ़ोतरी देखी है। एमटीआर टेक एक दिग्गज प्रिसीशन इंजीनियरिंग कंपनी है। यह क्लीन एनर्जी, न्यूक्लियर, स्पेस और डिफेंस जैसे सेक्टर्स के लिए मिशन क्रिटिकल प्रिसीशन कंपोनेंट्स बनाती है। क्यू दो में मुनाफा सत्रह परसेंट गिरा। वित्त वर्ष 2023 से 24 की जुलाई से सितंबर तिमाही में MTAR Technologies का मुनाफा सालाना आधार पर सत्रह प्रतिशत गिरकर बीस करोड़ रुपए रह गया। हालांकि रेवेन्यू में सालाना आधार पर बत्तीस प्रतिशत का उछाल देखा गया और यह एक सौ छियासठ करोड़ रुपए पर पहुंच गया। सितंबर तिमाही में एबिटडा सालाना आधार पर तीन दशमलव चार प्रतिशत बढ़कर छत्तीस दशमलव एक करोड़ रुपए हो गया। रेवेन्यू गाइडेंस घटा। MTAR Technologies ने एफ वाई चौबीस के लिए अपना रेवेन्यू गाइडेंस घटाकर छह सौ सत्तर करोड़ सात सौ करोड़ रुपए कर दिया है। पहले यह आठ सौ तीस करोड़ आठ सौ साठ करोड़ रुपए था। एबिटडा ग्रोथ के लिए एफ वाई चौबीस गाइडेंस अट्ठाईस प्रतिशत से घटाकर छब्बीस प्रतिशत कर दिया गया है। सितंबर 2023 तिमाही में कंपनी में विदेशी संस्थागत निवेशकों ने अपनी होल्डिंग बढ़ाकर आठ दशमलव आठ प्रतिशत कर दी, जो एक तिमाही पहले चार दशमलव पाँच प्रतिशत थी। वहीं म्यूचुअल फंड्स ने हिस्सेदारी घटाकर बाईस दशमलव आठ प्रतिशत कर दी, जो इससे पहले की तिमाही यानी जून 2023 तिमाही में पच्चीस दशमलव नौ प्रतिशत थी।